JAGTE RAHO. हम बात कर रहे थे घटना घटने की, बोध प्राप्ति की। जनक को घटना घटी, जनक जागृत हुआ, जनक को बोध प्राप्त हुआ। कैसे? अष्टावक्र की उपस्थिति के कारण, अष्टावक्र के दिखाए गए मार्गदर्शन के कारण। अब जनक को पूरा संसार परमात्मा में दिखता है। जनक की दृष्टि प्रेम में हो गई। दृष्टि में प्रेम होता है। तुम प्रेम को ऊपर से लादने की कोशिश मत करना, प्रेम भीतर से ही निकलेगा। तुमने सुना है ना लैला मजनू का प्रेम। मजनू जो लैला के प्रेम में पागल था, एक बार नगर सेठ ने मजनू को बुलाया, कहा तेरी इतनी बुराई होती है, तू उस लैला को छोड़ दे, मैं तेरे को दस स्त्रियां दिखाता हूँ, तू इनमें से कोई भी अच्छी स्त्री चुन ले, मैं उससे तेरा विवाह करा दूंगा, तेरे को रहने के लिए घर भी दूंगा, व्यापार भी तेरा बना दूंगा, तू इनमें से किसी भी स्त्री से विवाह कर सकता है। मजनू ने आंख उठाकर देखा सभी की तरफ, बोलता है इनमें से तो एक भी लैला नहीं है। नगर सेठ ने माथा ठोक लिया, बोला इसमें लैला से कहीं ज़्यादा सुंदर स्त्रियां हैं, तो कोई भी देख ले, लैला तो सुंदर भी नहीं है। मजनू बोलता है अगर लैला का सुंदरता देखनी है ना तो मजनू की आंख चाहिए, मजनू का दिल चाहिए, तब लैला की सुंदरता नजर आएगी। तुम देखा क्या हुआ, अगर तुम्हें परमात्मा के दर्शन करने हैं ना तो प्रेमी का हृदय चाहिए, तुम्हारे अंदर प्रेम चाहिए, तुम्हारे अंदर अपनापन चाहिए परमात्मा के लिए। परमात्मा से राग, परमात्मा में रस आना चाहिए, परमात्मा की बनाई हुई सृष्टि में रस आना चाहिए। जब वो रस आएगा ना तो ध्यान अपने आप लगेगा। तुम, मैंने पहले भी तुम्हें बताया, तुम ध्यान लगाने की कोशिश मत करना कि तुम सोचो अब मैं ज़बरदस्ती आंख बंद करके बैठ जाऊं और ध्यान लगे, कभी नहीं लगेगा।
तुम विश्राम करना, धीरे धीरे विश्राम करने बैठना और मुझे सुनते रहना, आंख बंद करके धीरे धीरे सुनते सुनते तुम्हारा ध्यान स्वयं लगना चालू हो जाएगा। अगर तुम ध्यान लगाने की कोशिश करोगे ना तो तुम्हारा सिर दर्द होगा और कुछ नहीं होगा, ध्यान कभी नहीं लगेगा। और ध्यान में भी ये मत सोचना कि तुम ध्यान लगाओ फिर तुम्हें अंदर लाल पीले नीले रंग दिखने चाहिए, तुम्हें अन्य लोक दिखने चाहिए। अरे मैं तुम्हें फिर बोल रहा हूँ कि तुम्हें विश्राम करने बैठना है, तुम्हें शून्य होने बैठना है। तुम विश्राम करने बैठोगे, तुम शून्य होने बैठोगे तो ध्यान स्वयं लगेगा, तुम स्वयं भीतर उतरते जाओगे। फिर जो दिखे दिखने दो, जो ना दिखे ना दिखने दो। तुम अपनी किंतु परंतु अपनी बुद्धि बिल्कुल मत लगाना। तुम्हें अगर परमात्मा को देखना है ना तो तुम्हें बहुत भरी दृष्टि चाहिए, प्रेम भरी दृष्टि चाहिए। परमात्मा इस संसार को छोड़ो, जंगल में भागो, हिमालय में भागो, तपस्या करो, पति पत्नी को छोड़ो, पत्नी कहे पति को छोड़ो, दोनों कहे बच्चों को छोड़ो, सब लोग मिलके कहें धन छोड़ो, कारोबार छोड़ो। अरे छोड़ना छोड़ना छोड़ना, अच्छा छोड़ के मिला क्या? जिन्होंने छोड़ा उनको मिला नहीं। यहाँ से छोड़ा, हिमालय में गए, वहाँ रोटी कहाँ से खाएंगे? फिर किसी और का मुंह ताकेंगे। तुम बिल्कुल ऐसी गलती मत करना। घर में रहना, नौकरी करना, व्यापार करना, संन्यास लेना और घर में रह के ध्यान में उतरना। छोड़ा छाड़ी का खेल बिल्कुल मत खेलना। तुम ध्यान से देखो, तुम बात को सही सही समझो, तुम अपना अर्थ मत लगाते रहना। तुम्हारा तथाकथित महात्मा ना ज्ञान की बातें पढ़ता है और अपना अर्थ लगा लेता है, और अपना अर्थ लगा के सब उलट पुलट करता है। ज्ञानियों की बातें अगर अज्ञानियों के हाथ में पड़ेंगी तो उलट पुलट ही होगा। तुम एक दृष्टांत सुनो। रास्ते में दो लड़कियां जा रही थी, दोनों सहेलियां थी। किसी बात पे बहस हुई, दोनों में कहा सुनी हो गई। एक ने दूसरे को बोला कि तुझे लंगड़ा पति मिले, दूसरी ने पहली को बोला तुझे काना पति मिले। इस तरह बहस होती गई। वहाँ साथ ही दो भिखारी खड़े थे, उनमें से एक लंगड़ा था, एक काना था। वह दोनों खड़े हो गए कि शायद हमारी ही बात हो रही है, चलो शादी तो पक्की हुई। लड़कियां लड़े जा रही थी।
वह दोनों खड़े हुए थे। जब लड़ाई ख़त्म नहीं हुई तो दोनों व्यक्ति, दोनों भिखारी उन लड़कियों के पास गए, बोले, देवियों आप बाद में लड़ लेना, पहले हमें केवल इतना बताओ कि हम इंतज़ार करें या हम जाएं। हुआ क्या, बेफालतू का संसार उन्होंने बना लिया अपना, उन्होंने अपनी शादी तक रच ली। तो ज्ञानियों की बातें अज्ञानियों के हाथ में जाएंगी तो उसका अर्थ उल्टा पुल्टा ही मिलेगा। तुम जिसका अनुसरण कर रहे हो, देखो क्या वो बुद्धत्व को प्राप्त हुआ है, क्या उसका बोध जागृत हुआ है? अरे तुम स्वयं बुद्धिमान हो, तुम स्वयं बुद्धिजीवी हो, पढ़े लिखे हो, तुम स्वयं क्यों नहीं उसका अर्थ लगाते? केवल भागम दौड़, भागो भागो, संसार से भागो, पहाड़ों में जाओ, पहाड़ों से भागो। अगर ध्यान लगना है ना तो घर बैठे लग जाना है। जिसका ध्यान लगना है, ट्रेन चलती रहेगी, उसका वहीं ध्यान लग जाएगा। तुम सोचते हो घर में शोर शराबा है, पत्नी बच्चे शोर मचाते हैं, जंगल में जाके ध्यान करेंगे, वट वृक्ष के नीचे बैठेंगे, किसी बड़े वृक्ष के पीपल के नीचे बैठेंगे, बड़ के पेड़ के नीचे बैठेंगे, वहाँ ऊपर कौवा आके काँव काँव करेगा, फिर क्या करोगे? फिर भाग के कहाँ जाओगे? फिर हिमालय की किसी गुफा में चले जाएंगे, वहाँ कोई जंगली जानवर आवाज़ करेगा, फिर कहाँ भागोगे? तो जिसका ध्यान लगना है ना, उसका कहीं भी लग जाना है। और ध्यान वही ध्यान है, वही शांति है जो तुम्हें भीड़ में रह के भी शांति का अनुभव हो। शांति तुम्हारे भीतर से घटेगी, शांति बाहर की नहीं चाहिए, भीतर की शांति चाहिए। तुम भीतर की शांति को देखना, बाहर की नहीं। तुम देखो, तुम ट्रेन में जाते हो, ट्रेन कितना शोर मचाती है, और जिसने कोई भी वहाँ पर मंत्र जाप करना है या ध्यान करना है, या कोई वो एक कृष्ण कृष्ण का ध्यान कर रहा है, राम राम की रट लगाए हुए हैं, तुम देखना वही रेलगाड़ी उसे ऐसी चलती प्रतीत होती है जैसे उसमें से आवाज़ आ रही हो, कृष्ण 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 कृष्ण। और जो दूसरे धर्म का आदमी है उसे उसी रेलगाड़ी में से आवाज़ आ रही है, अल्लाह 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 अल्लाह। तो जिसने जो चीज़ करनी है ना, वो भरी दोपहर भीड़ में बैठ के सबके बीच में खूब शोर शराबे में वो शांति से बैठा हुआ है। तो तुम्हें शांति के लिए जंगल नहीं भागना है। तुम घर में हो, पार्क में हो, ट्रेन में बैठे हो, तुम्हारे को वहीं शांति मिलनी चाहिए। अगर वहीं शांति मिलती है तो समझना सच्ची शांति है। और अगर तुम आसपास की शांति को लेना चाह रहे हो तो चारों साइड तो शांति है। उपद्रव होता कहाँ है? उपद्रव तुम्हारे मन में होता है, बाहर नहीं होता है। तुम घर में पूजा करते हो ना, भगवान के आगे अगरबत्ती जला रहे हो, और दिमाग तुम्हारा कहाँ है? दुकान में। दुकान में क्या हो रहा होगा? तो दुकान थोड़ा ना घर में आई। मैं इसीलिए तो कहता हूँ, तुम ध्यान करो, अपने बोध को जागृत करो। जब तुम्हारा बोध जागृत होगा ना, जहाँ बैठे हो वहीं शांति। तुम्हें शांति के लिए भटकना नहीं पड़ेगा। जिस दिन घटना घटेगी ना, सारा संसार तुम्हारा वही का वही रहेगा। पत्नी, बच्चे, मकान, दुकान, और किसी को पता भी नहीं चलेगा तुम किस आनंद में जीने लग गए, तुम्हारे साथ क्या घटना घट गई। और तो तुम्हारी पत्नी बच्चों को भी नहीं पता चलेगा, बस तुम्हें अनुभव होगा, तुम्हें पता चलेगा। तुम्हारे अंदर क्रांति आ जाएगी जिस दिन घटना घटेगी, जिस दिन जागरण होगा, जिस दिन बोध प्राप्त होगा। फिर तुम देखोगे कुछ भी नहीं बदला, ना वस्त्र बदले, ना पत्नी बच्चे बदले, ना घर बदला, ना स्थिति बदली, ना बाहर की स्थिति बदली, बस बदली तो तुम्हारे भीतर की स्थिति बदली। तुम्हारे भीतर क्रांति हुई, तुम्हारा बोध जागृत हो गया, तुम्हारा जागरण हुआ। तुम उसी क्षण का इंतजार करना। तुम आओ, संन्यास लो, ध्यान करो, जागो, JAGTE RAHO.